जय श्री महाकाल, वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बीएससी एग्रीकल्चर प्रथम सेमेस्टर का कृषि परंपरा एवं विरासत का, का फर्स्ट चैप्टर, जिसमें आपको बताया जाएगा भारतीय कृषि के इतिहास के बारे में। हम जानेंगे कि भारतीय कृषि का इतिहास क्या रहा है, आखिर हमने क्या क्या इतिहास में कौन कौन सी परंपराएँ थी जिनको हम विकसित किए हैं, जिनका हम अभी यूज कर रहे हैं, या फिर हम किस प्रकार कौन सी फसल को हमने कब प्राप्त किया है, इतिहास में हम जानेंगे। दोस्तों पहले शुरुआत करते हैं भारतीय कृषि के इतिहास से। इतिहास दोस्तों क्या है आपका कि कावेरी नदी पर, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं दोस्तों, है ना। कावेरी नदी पर निर्मित कल्लानी बांध पहली दूसरी शताब्दी में बनाया गया है। यह संसार के प्राचीनतम बांधों में से एक है जो अब भी प्रयोग किए जा रहे हैं। भारत में आठ हज़ार ईसा पूर्व तक पौधे उगाने, फसलें उगाने तथा पशु पालने और कृषि करने का काम शुरू हो गया था। शीघ्र यहाँ के मानवों ने सुव्यवस्थित जीवन जीना शुरू कर दिया था और कृषि के लिए औजार तकनीकें विकसित कर ली थी। दोस्तों मतलब आठ हज़ार ईसा पूर्व तक यदि हम देखें तो कल्याणी बांध के आसपास की जो सभ्यता थी वो इस प्रकार विकसित हो चुकी थी कि यहाँ पर जो मनुष्य था वह अपना जीवन जीना धीरे धीरे सीख चुका था। औजार पर औजार बनाने लगा था और पशु पालने का कार्य भी इसने शुरू कर दिया था। अब दो देखते हैं कि दोहरे मानसून होने के कारण एक ही वर्ष में दो फसलें ली जाने लगी थी। जैसे कि दोस्तों हम फिलहाल ले रहे हैं फसलें, वैसे ही उस समय पर भी फसलें एक वर्ष में दो से तीन फसलें ली जाने लगी थी। इसके फलस्वरूप भारतीय कृषि उत्पाद तत्कालीन वाणिज्य व्यवस्था के द्वारा विश्व बाजार में पहुँच पहुँचना शुरू हो गया। दूसरे देशों में भी कुछ फसलें भारत से में आई। पादप एवं पशु पूजा भी की जाने लगी क्योंकि जीवन के लिए उनका महत्व समझा गया। परिचय भारत में, अब दोस्तों इनका जो महत्व ये भी समझा गया। अब हम पढ़ेंगे परिचय कि क्या परिचय रहा भारतीय कृषि का इतिहास में। दोस्तों भारत में पाषाण युग में कृषि का विकास कितना और किस प्रकार हुआ, इसकी कोई संप्रति कोई जानकारी नहीं है। मतलब किस प्रकार विकास हुआ, कहाँ कहाँ से हुआ, ये इसकी हम जानकारी नहीं है। किंतु सिंधु नदी के कांटे घाट पे है ना दोस्तों, घाट के पुरावशेषों के उत्खनन के इस बात का प्रचार प्रचुर प्रमाण मिलता है कि आज से पाँच हज़ार वर्ष पूर्व कृषि अत्यंत अवस्था में सुव्यवस्थित ढंग से रहा होगा और राजस्व अनाज के रूप में चुकाते थे। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि पुरातत्वविद मोहनजोदड़ो में बड़े बड़े कोठरों के आधार पर करते हैं, है ना दोस्तों। वहाँ से उत्खनन में मिले गेहूं और जौ के नमूनों से उत्तर प्रदेश के उन दिनों इनके बोए जाने का प्रमाण भी मिलता है। वहाँ से दोस्तों गे, मिले गेहूं के दाने टिटिकम कम्पैक्टम दोस्तों, जो कि टिटिकम कम्पैक्टम या फिर स्फेरोकोकम, जो कि दोस्तों भारतीय गेहूं का हम क्या इसे पूर्वज भी मानते हैं, स्फेरोकोकम या फिर टिटिकम कम्पैक्टम दोस्तों, है ना। इस जाति के जो बीज थे वे भी वहीं से मिले हमें। इन जाति के इन दोनों ही जाति के गेहूं की खेती दोस्तों आज भी पंजाब में की जाती है। यहाँ से मिला जो हार्डिया वल्गेयर था दोस्तों, है ना, जाति का था, उसी जाति के जो मिस्र के पिरामिडों में भी मिलते हैं। कपास जिनके लिए सिंधु की सिंधु की आज भी ख्याति है, उन दिनों में प्रचुर मात्रा में पैदा होता था। भारत के निवासी आर्य और कृषि कार्य में जो आर्य थे दोस्तों, कृषि कार्य में पूर्णतः क्या थे, परिचित थे दोस्तों इस चीज़ से। यह वैदिक साहित्य से स्पष्ट परिलक्षित होता है कि ऋग्वेद और अथर्ववेद में कृषि संबंधित अनेक ऋचाएँ हैं, जिनमें कृषि संबंधित उपकरणों का उल्लेख भी तथा कृषि विधा का परिचय भी दोस्तों हमें देखने को मिलता है। और ऋग्वेद में क्षेत्रपति सीता सुनासीर को लक्ष्य कर रची गई एक ऋचा भी दोस्तों हमें मिलती है। मतलब बहुत सारी ऋचाएँ हैं जो कि हमने हमें माता सीता सुनासीर इत्यादि को लक्ष्य लक्ष्य बनाकर दोस्तों लिखी गई है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम सेकंड पार्ट है दोस्तों की हम जब पढ़ते हैं, सेकंड पार्ट आपका क्या है दोस्तों, ये ऋचाएँ इत्यादि लिखी गई दोस्तों, है ना। एक सेकंड दोस्तों, है ना। अब जो ऋचाएँ लिखी गई दोस्तों, इनमें क्या क्या था कि जिसमें वैदिक, इन ऋचाओं में वैदिक आर्यों के कृषि विषय ज्ञान का बोध होता है। सुनवाह, सुन नर, सुन कृसत, लांगलम, सनवर्ता, बंध्यता, सनमष्टा, दुम दुंड गया, सनासीरा सीराविमा वाच जुसे था यद दिवी चक्रयूपया। दोस्तों ये एक श्लोक है जिसके द्वारा हम आपको बताएंगे किस प्रकार से उस टाइम पर क्या रहा होगा, हमारी सभ्यता रही होगी। तेने मामुपसिंचते आविची सबुगे भवते सीते वदामहे त्वहा यथा ना सुभगा शशि यथा ना सुफला शशि इंद्र सीतान निग्रहणात् ता पासानुयच्छते सा नः यशस् यस्वती दुहामुत्तमुत्तरां समाम सन्ना फाला विक्र विक्रसंत भूमि सनकिसान अभियंतु आहे सन पुर्जन्यो पुर्जन्यो मधुनो पयोभि सुना सीरा सुन मसुमासु दत्तम। एक अन्य ऋचा से प्रकट होता है दोस्तों। इस ये सभी क्या ऋचाएँ लिखी गई जिसमें सुन, सीता, सुना, सीर, इंद्र इत्यादि के बारे में दोस्तों हमें बताया गया है, है ना दोस्तों। एक अन्य ऋचा भी प्रकट होती है कि उस समय जो हल से जुताई करके उगाया जाता था दोस्तों, जो जो उगाया जाता था वो हल से जुताई करके उगाया जाता था। एवं वृकेण स्वीना वन वपन्ते वपन्तेस दुहदा मनुष्याय दुस्त्रा अभिदस्य वक्रेण धमन्तो ज्योतिष चक्र चक्रधराय अथर्ववेद से ज्ञात होता है कि जो धान, दाल और तिल तत्कालीन मुख्य सस्य थे। वाही मत यवमत यथो मास समर्थो वेलम ऐसवा भागो निहितो रन्न ध्येया ध्येयाय दंतो माहे शिष्ट पीतर मातरम मातरज। अथर्ववेद में दोस्तों क्या क्या खाद का भी संकेत मिलता है, जिससे प्रकट है कि अधिक अन्न पैदा करने दोस्तों, है ना, जैसे लिखा हुआ आपका पहला ही श्लोक था भाई, ये रन्न ध्येया दंतो मतलब कि अधिक अन्न पैदा करने के लिए लोग खाद का भी उपयोग दोस्तों उस समय पर करते थे। सुजगमाना अभि अविभस अविभ्य सीरस्मिन् गोष्ठ करिषीणी विभन्नत सौभ्य बिभ्रतीन सौभ्य मध्वन्मिवा उपेतन ग्रह ग्रह एव स्रोत। सत्रों में दोस्तों सूत्रों के अनुसार मालूम पड़ता है कि कृषि में संबंधित धार्मिक कृत्यों का भी उल्लेख विस्तार था। साथ ही साथ दोस्तों उल्लेख हुआ है कि उसमें वर्षा के निमित्त विधि विधान की तो चर्चा है ही, इस बात का भी उल्लेख है कि चूहों और पक्षियों से खेत में लगे अन्न की रक्षा कैसे की जाती थी। पाणिनि के अष्टाध्याय दोस्तों, पाणिनि जो अष्टाध्याय लिखी है दोस्तों, उसमें कृषि संबंधित अनेक शब्दों की चर्चा भी हमें देखने को मिलती है, जिससे तत्कालीन कृषि व्यवस्था की जानकारी प्राप्त होती है। भारत में ऋग्वैदिक काल से ही कृषि पारिवारिक उद्योग रहा है और बहुत कुछ आज भी उसका रूप है। लोगों को कृषि संबंधित जो अनुभव होते रहे हैं वे उन्हें वे अपने बच्चों को बताते रहे हैं और उनके अनुभव लोगों में प्रचलित होते रहे हैं। उन अनुभवों ने कालांतर में लोकोक्ति और कहावतों का रूप भी दोस्तों धारण कर लिया है, जो विविध भाषा भाषियों के बीच किसी न किसी रूप में कृषि पंडित के नाम से प्रचलित होते हैं और किसान की जिह्वा पर बने हुए रहते हैं। हिंदी भाषा भाषियों के बीच में ये घाघ और बड्डरी के नाम से प्रसिद्ध है दोस्तों। उनके ये अनुभव आधुनिक वैज्ञानिक अनुसंधानों के परिप्रेक्ष्य में खरे उतरे हैं। अब दोस्तों जो हमने श्लोक पढ़े हैं या फिर हमने जो ग्रंथ हमारे हैं उन ग्रंथों के बारे में हम जानेंगे कि प्राचीन ग्रंथ हमारे कौन कौन से हैं, एंशिएंट एग्रीकल्चर वॉल्यूम्स हमारे कौन कौन से हैं। दोस्तों कृषि पराशर, कृषि संग्रह, ये दोस्तों दोनों पराशर ऋषि के द्वारा लिखे गए, जिसमें हमें कृषि के नए नए तरीकों किस प्रकार हमें कृषि को करना चाहिए सभी इसमें बताया गया है। तंत्र वृक्षायुर्वेद दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारा एक ग्रंथ है जो कि वृक्षायुर्वेद के नाम से दोस्तों जाना जाता है। ये इसका आपको हमें चित्र देख पा रहे हैं कि ये इस ग्रंथ में भी हमें नई नई विज्ञान कलाओं के बारे में बताया गया है। कृषि गीता जो है दोस्तों एग्रीकल्चरल वर्सेस जो है इसमें भी एग्रीकल्चर के सभी नवीन मतलब किस प्रकार से उस समय पर की जाती थी उन सभी तरीकों को किस प्रकार उन्नत किया जा सकता है वे सभी तरीके दोस्तों बताए गए हैं। कृषि गीता मलयालम में दोस्तों इसकी रचना की गई है परशुराम जी के द्वारा। नुस्खुदर फन्नी फलहत फारसी में दारा शिकोह के द्वारा इसकी रचना की गई दोस्तों। कश्यपी सूक्ति, कृषि सूक्ति दोस्तों कश्यप के द्वारा ये लिखी गई है। विश्ववल्लभ चक्रपाणि मिश्र के द्वारा लिखी गई है। लोकोपकार दोस्तों कन्नड़ में रचनाकार इसके हैं दोस्तों, ये कन्नड़ में लिखी गई है। इसके रचनाकार उपविनोद है ना दोस्तों, और उप उपवन विनोद सारंगधर के द्वारा दोस्तों लिखी गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं कृषि पराशर में आपके सामने प्रकार दिखाई हुई है, इसमें कृषि संबंधित संपूर्ण ज्ञान इसको दिया गया है दोस्तों, है ना।
साथ साथ वृक्षायुर्वेद और कृषि गीता भी आपको दिखाई गई है। दोस्तों यह था आपका कृषि परंपरा एवं विरासत का पार्ट फर्स्ट। कृषि परंपरा विरासत तो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा छोटा चैप्टर भी नहीं है तो बहुत ज़्यादा बड़ा सब्जेक्ट भी नहीं है, तो इसके अलग-अलग पार्ट आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में आपकी कृषि परंपरा और विरासत के। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट में वंदे मातरम जरूर लिखेगा।